नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज 21 मार्च 2021 है और आज के दिन Himachal Pradesh JOA(IT) का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जा चुका है। इस एग्ज़ाम के मैं दो जो है वीडियोस बना चुका हूँ ऑलरेडी। फर्स्ट वीडियो में मैंने डी सीरीज़ के कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए थे, एक से लेकर अठारह तक, जिसमें एच पी जी के के क्वेश्चन हैं, एक कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है और दो और जी के के क्वेश्चन हैं। और दूसरे पार्ट में मैंने जो है कंप्यूटर सेक्शन के क्वेश्चंस डिस्कस किए थे 112 से लेकर 130 तक, जो जो डी सीरीज़ के हैं। तो इस वाली सीरीज़ में मैं 19 से लेकर 40 तक एच पी जी के के क्वेश्चंस डिस्कस करूँगा। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, token currency was introduced for the first time in India by. ठीक है, टोकन करेंसी किसने इंट्रोड्यूस की थी? इसमें सी राइट आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है कॉपर के कॉइन्स इशू किए थे चांदी की जगह। ठीक है जी, पहले चांदी के जो थे कॉइन्स यूज़ हो रहे थे, लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक ने एक रिप्रेजेंटेटिव मनी इशू की थी कॉपर की, और यही कारण माना जाता है मोहम्मद बिन तुगलक के फेलियर का। और मोहम्मद बिन तुगलक से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन एच पी जी के से भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the capital of kingdom of Maharaja Ranjit Singh was. Maharaja Ranjit Singh की कैपिटल थी लाहौर, इसमें ए राइट आंसर है। और ये सुक्कर चकिया मिसल के थे, बारह मिसल थे सिखों के, उनमें से सुक्कर चकिया जो मिसल है उसके, उसको बिलोंग करते थे महाराजा रंजीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was called by the British rulers as the leader of Indian unrest. ठीक है, इंडियन अनरेस्ट का जनक किसे कहा जाता है? वो है आपके बाल गंगाधर तिलक। इसमें सी जो है वो राइट आंसर है। और किसने कहा था ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये भी पूछा जाता है बहुत बार कि किसने इन्हें बाल गंगाधर तिलक को इंडियन अनरेस्ट का जनक कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who introduce the railways and telegraphs in India. Railways देखिए 1853 में आपकी चली थी थाने तक, और टेलीग्राफ भी लगभग उसी टाइम पर आपका इंडिया में चला था, और ये लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे शुरू हुआ था। और 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट आया था। ठीक है जी, तो लॉर्ड डलहौजी जो थे इनकी विस्तारवादी नीति थी वैसे तो इंडिया में, लेकिन रिफॉर्म्स भी बहुत ज़्यादा लेकर आए थे ये इंडिया के अंदर। और इनके बाद आए थे लॉर्ड कैनिंग, और लॉर्ड कैनिंग के टाइम पर ही 1857 में जो है वो विद्रोह हो गया था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी लॉर्ड कैनिंग के टाइम ही, और लॉर्ड कैनिंग जो फर्स्ट वाइसराय बने थे फिर इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fundamental duties were incorporated in Indian constitution in year. ठीक है जी, इसमें ए राइट आंसर है। ठीक है जी, फंडामेंटल ड्यूटीज़ कब इनकॉर्पोरेट की गई थी? 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से। ठीक है जी, तो ये स्वर्ण सिंह समिति के की सिफारिशों पर फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है वो इनकॉर्पोरेट की गई थी। फिफ्टी पार्ट फोर ए जो है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें ये शामिल की गई थी। फिफ्टी वन ए आर्टिकल है वहाँ पर शामिल की गई थी। इसके बाद जो है एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 के माध्यम से जो है ए, ए का और ग्यारहवीं फंडामेंटल ड्यूटी आपकी एजुकेशन से जो रिलेटेड है वो इनकॉर्पोरेट की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who admini Which state does not have a bicameral legislation ठीक है बाई कैमरल लेजिस्लेशन यानी द्विसदनीय विधायिका मतलब कि लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों चीज़ें कहाँ पर नहीं होती हैं। तो ये है राजस्थान, हिमाचल प्रदेश में भी ये नहीं होती। हिमाचल प्रदेश में भी आपकी सिर्फ और सिर्फ क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली ही है, सिर्फ विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है। ठीक है जी, विधान परिषद और ये विधानसभा कहाँ कहाँ पर है, ये पाँच छः राज्य हैं, आपको सारे पता होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who administers the oath of office to the president of India before he enters upon the office. ठीक है जी, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ओथ कौन दिलवाता है, तो ये है chief justice of India, C इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, monetary policy refers to the policy of, monetary policy यानी मौद्रिक नीति, ठीक है जी, कौन किससे संबंधित है, यह केंद्रीय बैंक आपका सेंट्रल बैंक जो कि आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। मॉनेटरी पॉलिसी के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होता है आपका central bank RBI. RBI central bank है, बैंक ऑफ बैंक्स भी कहा जाता है इसको, या गवर्नमेंट का बैंक भी है, गवर्नमेंट का फाइनेंसर भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट रेफर्स टू, ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है वैसे तो, ठीक है जी, लेकिन अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएँ तो ये आपका आंसर सही हो सकता था। एग्रीकल्चर से रिलेटेड रहती है सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट, तो ए इसमें राइट आंसर है। जैसे ही आप देखेंगे कि बुआई का, बिजाई का या फिर गेहूँ कटाई वगैरह का सीज़न आता है तो लोगों को अन तो लोगों को रोज़गार मिल जाता है, और जैसे ही ये सीज़न कटाई वगैरह का बंद होता है तो बेरोज़गारी हो जाती है लेबर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the brightest planet, brightest planet कौन सा है, तो इसमें शुक्र यानी वीनस डी इसमें राइट आंसर है। ठीक है जी, ब्राइटेस्ट प्लैनेट है, भोर और साँझ का तारा भी इसे कहा जाता है। और मुझे आप ये बताइए कि पृथ्वी का बहिन ग्रह कौन सा है, सिस्टर प्लैनेट कौन सा है पृथ्वी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंटी साइक्लोन और कॉज्ड बाय, ये भी आपका जियोग्राफी से रिलेटेड है। एंटी साइक्लोन और साइक्लोन्स दोनों एक दूसरे से सिरे से उल्टी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज इस तरह से इनकी डायरेक्शन रहती है। ठीक है जी, अब क्या है एंटी साइक्लोन में होता क्या है कि जो हवाएँ भारी होती हैं वो इस तरह से नीचे बैठती हैं धरती के ऊपर, और जब ये धरती के ऊपर ऊपर से नीचे बैठेंगी तो ऑब्वियसली बात है कि ये बाहर की तरफ ट्रैवल करेंगी। ठीक है जी, तो ये सेंटर से बाहर की तरफ चलती हैं और किस डायरेक्शन में घूमती हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है जी, तो एंटी साइक्लोनिक जो कंडीशंस होती हैं वो होती हैं स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी की सूचक। ठीक है जी, बल्कि स्टेबिलिटी का मतलब कि वहाँ पर बारिश वगैरह नहीं होगी। तो रेगिस्तान वगैरह में जितने भी रेगिस्तान के इलाके हैं वहाँ पर एंटी साइक्लोनिक की कंडीशंस रहती हैं। ठीक है, तो ये जो है स्टेबिलिटी स्टेबल मौसम की सूचक होती हैं, जबकि साइक्लोनिक कंडीशंस हैं वो बारिश वगैरह तूफान वगैरह की सूचक होती हैं। तो इसमें बी आपका राइट आंसर है, window winds that blow spirally outward from the centre. ठीक है, तो एंटी साइक्लोन का ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Peru is located in which continent. Peru आपका साउथ अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में, डी इसमें राइट आंसर है, साउथ अमेरिका में है, लिमा इसकी राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैपिटल ऑफ स्विट्जरलैंड इज, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड की कैपिटल ऑप्शन ए बर्न है, ढाका आपका बांग्लादेश में है, मॉस्को आपका रशिया में है, ठीक है जी। मस्कट जो है आपका D option, Muscat Oman, Oman की कैपिटल है आपका, अरेबियन कंट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian state is known for sandalwood? Sandalwood के लिए किस इंडियन स्टेट को जाना जाता है? इसमें डी आपका राइट आंसर है, कर्नाटका को। Next question, the highest dam in India is located in, highest dam कहाँ पर है? अगर रॉकफिल अर्थ डैम, रॉकफिल डैम पूछा होता है या यहाँ पर उत्तराखंड होता तो आपको कन्फ्यूजन होना चाहिए था। मुझे लग रहा है इसमें ए ऑप्शन होना चाहिए, हिमाचल प्रदेश आपका राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, insulin is secreted in, insulin, insulin कहाँ सिक्रीट होता है, कहाँ से निकलता है इंसुलिन? इंसुलिन आपका पेंक्रियाज से निकलता है और जो डायबिटीज़ के रेगुलेशन में इंसुलिन जो है बहुत मेजर रोल प्ले करता है। इंसुलिन की सिक्रीशन कम या ज़्यादा होने पर जो है शुगर से संबंधित समस्याएँ हो जाती हैं मरीज़ को। और जो गाल ब्लैडर है, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि बाइल जूस कहाँ होता है गाल ब्लैडर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेयॉन इज़ केमिकली, रेयॉन जो है ये एक तरह का सेल्यूलोज है, फाइबर होता है, जो नेचुरल सेल्यूलोज है आपके पेड़ वगैरह उनसे आपका रेयॉन बनाया जाता है, ठीक है, एक फाइबर बनाया जाता है जो कि कपड़े वगैरह बनाने के आपके काम में आता है। फिर काला जर क्या है, किस वजह से होता है? ट्रांसमिटेड बाय सैंड फ्लाई की वजह से ये होता है। सैंड फ्लाई एक पैरासाइट है, खून चूसने वाला ये एक पैरासाइट है। और तसे तसे फ्लाई है, ये जो है अफ्रीका में होती है। तसे तसे वहाँ की जो जेबू नाम की भैंस होती है उसको ये काटती है और एक तरह की सिकनेस उसको कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, air become heated by, air किस तरह से हीट होती है? ठीक है जी, कंडक्शन है यहाँ पर ऑप्शन ए, कंडक्शन होती है सॉलिड्स में, ठीक है जी, कन्वेक्शन आपकी लिक्विड वगैरह में होती है, रेडिएशन आपकी एयर में होती है। तो ये आप मुझे बताइए कि एयर किस तरह से हीट होगी। लेकिन ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। जैसे एयर जो गर्म होती है अर्थ के साथ कांटेक्ट में आती है तो वहाँ पर ये गर्म होती है वहाँ से, ठीक है जी, तो किस तरह से होगी? एयर के अंदर कन्वेक्शन भी होती है, रेडिएशन भी होती है। तो ये एक्चुअल में किस तरह से क्वेश्चन ये पूछा गया है, कन्वेक्शन होना चाहिए यहाँ पर राइट आंसर। कन्वेक्शन में क्या है, घुल जाएगी आपकी एयर आपस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a class of sixteen students Ravi's rank from the top is twelfth, ठीक है जी, तो इस तरह के क्वेश्चंस में आपको कुछ नहीं करना होता है, आपको सिंपली ये करना है कि गिनती लिख लीजिए एक दो तीन इस तरह से, जैसे रवि का बारहवां नंबर है इस तरह से तेरह, ठीक है जी, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस तक आपने गिनती लिख ली नीचे को, ठीक है जी। अब यहाँ पर बारहवां नंबर रवि का है और इससे ऊपर तीन नंबर ऊपर जो है बारहवां रवि का है, तो उससे एक दो तीन नंबर ऊपर है राधिका का, ठीक है जी। अब ये पूछा है राधिका का नंबर क्या है नीचे से, तो अब राधिका का नंबर यहाँ पर है, ठीक है, तो आप काउंटिंग शुरू कर दीजिए यहाँ से एक दो तीन चार, तो जो मुझे लगता है इसमें ट्वेंटी एट्थ पोजीशन है राधिका की, ठीक है जी। राधिका की बल्कि सी इसमें राइट ऑप्शन होना चाहिए, सी या बी भी यहाँ पर हो सकता है। अब किसी तीसरी पोजीशन देखनी पड़ेगी वो क्या है।
किस हिसाब से पूछी गई है कि रवि की यहाँ पर पोजीशन काउंट की गई है या रवि की पोजीशन काउंट नहीं की गई है, उस पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man pointing to a lady says her brother is the father of my only son's sister. ठीक है जी। How is that lady related to the man. इसमें जो है सिस्टर होना चाहिए, बहन जो है उसका आंसर होना चाहिए। तो इसमें सिंपली हम समझ सकते हैं कि एक आदमी है, एक मैन है, वो एक लेडी की तरफ इशारा कर रहा है कि एक आदमी एक महिला की ओर इशारा करते हुए कहा कि उसका भाई, ठीक है जी, इस लेडी का जो ब्रदर है, ठीक है, इसका भाई जो है मेरे इकलौते बेटे, उसका जो सन है इकलौता बेटा की बहन का, उसकी जो सिस्टर है कि बहन का जो है क्या है, पिता है। ठीक है जी। तो ये जो लेडी है क्या है, उसकी बहन होनी चाहिए। आप देख लीजिएगा करके कि क्या, क्या आता है। लेकिन नेक्स्ट वाला काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। रोहित वॉक्ड, इसमें आपको सिंपली कुछ नहीं करना था, आप इस तरह से एक एरो बना लीजिए, नॉर्थ साउथ, ठीक है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है, तो आप सिंपली कर सकते हैं इसको सॉल्व। ये है Rohit walked 25 metres toward south, मतलब कि रोहित 25 मीटर इस तरफ को आया, ठीक है जी। Then he turned his left, आप इधर को अगर चलेगा तो उसका लेफ्ट इस डायरेक्शन में रहेगा, तो वो उसके लेफ्ट में चला गया, कितना, 20 मीटर लेफ्ट में गया। दोबारा से वो कहता है कि 25 मीटर ऊपर जाता है, ठीक है जी, 25 मीटर दोबारा ऊपर जाता है और 15 मीटर दोबारा किस तरफ को, अपने राइट को चला जाता है, 15 मीटर। अब पूछा है कि ओरिजिनल पॉइंट से वो कितनी दूरी पर है, तो आपको कुछ नहीं, ये डिस्टेंस देखना है टोटल, ये कितना डिस्टेंस है, ठीक है, पच्चीस बीस मीटर तो ये है ही है, प्लस फिफ्टीन मीटर यहाँ से आगे है, ठीक है जी, तो थर्टी फाइव मीटर जो है इसमें राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन ए। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि आपके H P J O A I T में पूछे गए थे जी के से रिलेटेड। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। तो इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। और अगर आपका भी कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स।